नोट्स इनके बना लीजिएगा जो चीज़ आज हम बताएंगे आपको। हाँ, नोट्स बनाते चलिएगा जितनी भी फॉर्मेशंस हम बताएंगे आपको। देखिए, ये वाली जो फॉर्मेट्स हैं ये करीब दो फॉर्मेशंस एक्चुअली होती है, काफ़ी ज़्यादा यूज़ इनका होता है मतलब लेवल्स वगैरह ड्रॉ करने में, जो कि आपके डेली टाइम फ्रेम के होते हैं बेसिकली इन वाली वॉल्यूम्स के थ्रू। अच्छा, ये जो वॉल्यूम फॉर्मेशंस होती हैं ये एक तरीका बनता है हमारा इन वॉल्यूम फॉर्मेशंस के थ्रू जो काम होते हैं, तो सबसे पहला तो बेनिफिट हमें मिलता है। दूसरा जो होगा हमारा ये निकल आएगा, स्टॉक सिलेक्शन हो जाएगा, पॉइंट ऑफ एक्शन हो जाएगा। इसका एक डीमेरिट होता है, अब हम इसको डीमेरिट बोलें या यही इसका एक कह सकते हैं कि प्लस पॉइंट होगा, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन। ट्रेंड आइडेंटिफाई हम लोग इस पर किस तरह से कर सकते हैं, आइडेंटिफिकेशन कैसे करेंगे? एक्चुअली यहाँ पर हमें कुछ अपनी रीडिंग्स को इंक्लूड करना पड़ता है। नेकेड आइज के थ्रू रीडिंग होगी। नेकेड आइज के थ्रू रीडिंग का मतलब ये होता है कि कोई भी एक कैंडल बनी, वन टू थ्री फोर फाइव, अब इसमें हम लोग कुछ रूल्स मान करके चलते हैं। देखिए, सबसे पहला जो सबसे बेसिक रूल है, आपको हमेशा देखिए बहुत बहुत छोटी चीज़ है, सेलर हमेशा हम लोगों को मिलेंगे टॉप पर, बायर कहाँ, सिंपल सी चीज़ है ना, सेलर हमेशा टॉप पर, बायर हमेशा लो पर। ओके, अगर सेलर कमजोर पड़ा, अगर सेलर हमारा कमजोर पड़ गया तो प्राइस हमारा भागता है अप साइड, अगर बायर कमजोर पड़ा तो प्राइस हमारा भागता है डाउन साइड। ये याद रखना। हम लोग चाहे जितनी भी रीडिंग कर लें, उस रीडिंग के करने के पीछे का जो रीजन होता है वो होता है ये, हमें यही देखना है। पर्टिकुलर किसी भी एक कैंडल का हाई मार्क कर लेने के बाद में प्राइस हमारा अप साइड की तरफ सस्टेन नहीं हुआ, हमारी प्राइस प्रीवियस कैंडल की रेंज के अंदर ही आ गया। अंदर आने के बाद में इसने एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी और इस मदर कैंडल का लो ब्रेक हो गया, मतलब कि यहाँ पर प्राइस आपका रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट कर रहा है और इसने सपोर्ट को ब्रेक कर दिया और प्राइस हमारा प्रीवियस जो मास्टर कैंडल है इस रेंज के लो तक आ सकता है या फिर प्रीवियस स्विंग को अप साइड की तरफ ब्रेक कर सकता है। इनके बीच का जो पॉइंट होता है ना, अभी जितनी भी बात हमने कही, इनके बीच का जो पॉइंट है यही समझने के लिए कि क्या यहाँ पर बायर्स डोमिनेट हो रहे हैं या सेलर्स डोमिनेट हो रहे हैं। एक्चुअली ये वर्ड बहुत नॉर्मल वे में आपको दिख जाएगा कि मार्केट में सभी लोग आपको इसका यूज़ करते हैं, डोमिनेट हो रहे हैं, ये डोमिनेट हो रहे हैं, वो डोमिनेट हो रहे हैं। एक्चुअली इन डोमिनेशंस के पीछे का रीज़न क्या है, हम लोग क्यों प्राइस को एज अ डोमिनेशंस सेलेक्ट करते हैं, एज अ डोमिनेशन हम लोग इसको रीड कर। शब्दों के जाल में फंस मत जाना। हमारा मेन मोटिव क्या है, हम अगर प्राइस को रीड कर रहे हैं तो हमें ये देखना है कि क्या ये ट्रेडेबल है, ट्रेडेबल है यस या फिर नो। हमें इसका आंसर चाहिए। अगर वो ट्रेडेबल है तो हम इसको अप साइड में ट्रेड करेंगे या फिर डाउन साइड में। अगर ये ट्रेडेबल है, और अगर नहीं है तो फिर नहीं है। अप साइड में अगर ट्रेड करना तो हमें ये देखना होगा कि प्राइस अपने लोस को प्रोटेक्ट करे। डाउन साइड की तरफ अगर हमें ट्रेड करना होगा तो हमें ये देखना होगा, रीडिंग्स के पीछे का हम ये मोटिव बता रहे हैं कि जब हम लोग प्राइस को रीड करते हैं तो हमारा मेन मोटिव क्या होता है। यूँ ही नहीं कि कहीं भी किसी भी कैंडल के हाई या लो पर हम लोगों ने लाइंस रख दी और बस अपनी रीडिंग स्टार्ट कर दी, है ना, जो जनरली अपने मन में हम लोग करते रहते हैं कि किसी भी एक कैंडल का हाई मार्क कर दिया, लो मार्क कर दिया, ये हो रहा है, ये हो रहा है। नहीं नहीं, एक्चुअली ये काम हो क्यों रहा है, क्यों हम लोग कर रहे हैं, ट्रेडेबल है या नहीं, सिंपल हमें ये ये चीज़ देखनी है। अगर है तो हम इसको अप साइड की तरफ ट्रेड करेंगे या डाउन साइड की तरफ ट्रेड करेंगे। अब ट्रेड करने के बाद में ये जो चीज़ें होती है ना, अप साइड या डाउन साइड की तरफ ट्रेड करना, यहाँ से बेसिकली हम लोगों के टेक्निकल्स स्टार्ट हो जाते हैं। तो इतने सारे लेक्चर के पीछे का क्या रीज़न है, क्या मोटिव है कि जब भी हम लोग प्राइस को रीड करें तो मन में ये ज़रूर सोच करके रखो कि रीडिंग्स हो क्यों रही है। शौक नहीं है कि कहीं भी हमने किसी भी कैंडल को मार्क कर दिया, हमें शौक नहीं कि प्राइस में कहीं पर भी हमने कोई लाइन स्ट्रॉ कर दी। अगर एक आप एक एक हॉरिजॉन्टल लाइन डाल रहे हो प्राइस में कहीं पर भी, चार्ट में कहीं पर भी आप एक हॉरिजॉन्टल लाइन पुट कर रहे हो, तो रीज़न क्या है उसका, क्यों आपने ड्रॉ किया, क्यों किसी एक कैंडल का हाई मार्क किया, आपने लो क्यों नहीं मार्क कर लिया? क्या कहीं ऐसा तो नहीं है, ज़्यादातर ऐसा होता है, मे भी हो सकता है आपको ऐसा लग रहा हो तुम करते तो हम यही हैं, इसमें बताने वाली क्या बात है, अप साइड डाउन साइड या रीडिंग के पीछे का मोटिव ये होना चाहिए कि प्राइस ट्रेडेबल है या नहीं, करते तो यही है, इसे बताने जैसी क्या बात है। अनकॉन्शियसली हमारे दिमाग में, क्योंकि इस चीज़ को हमने फेस किया है, जब ट्रेडिंग साइकोलॉजी आप पढ़ोगे ना तो समझ में इसमें आता है कि एक ट्रेडर अपने प्राइस को हमेशा ट्रेडेबल मानता है। ये ये एक ट्रेडर की साइकोलॉजी होती है, एक Professional ट्रेडर की नहीं, ये एक ट्रेडर की साइकोलॉजी होती है। हमेशा जिस भी जो भी चार्ट आपको यहाँ पर दिख रहा है ना, वो उसे हमेशा ट्रेडेबल मानेगा। जस्ट जस्ट फॉर एग्जांपल, अभी जैसे अपने पास ये वाला चार्ट है, ये वाला हो ना हो, हम यहाँ से सारी लाइंस को रिमूव कर दें, पूरे चार्ट में पूरे चार्ट में सबसे ज्यादा इंगेजिंग पॉइंट कौन सा लगेगा आपको मार्क करने के लिए? अगर हम आपसे बोले, मे भी हो सकता है आप लोगों में से सत्तर सत्तर हम कम बोल रहे हैं, सेवेंटी परसेंट लोग ये कहें कि जहां पर ये जो प्राइस चल रहा है ना, यही सबसे इंगेजिंग पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, क्योंकि प्राइस रन कर रहा है।
3.079 USDT पर ये प्राइस जो हमारा रन कर रहा है ना, पूरे चार्ट में सबसे इंगेजिंग पॉइंट यही है, क्योंकि यहाँ पर प्राइस हमारा चल रहा है। हम लोग ये चाहते हैं कि हमारी जो रीडिंग्स हो वो हमारे रनिंग प्राइस के पास से ही हों, जो हमारे लेवल्स निकले वो इन रनिंग प्राइस के पास से ही निकले, ताकि हमें ट्रेड करने का जल्द से जल्द मौका मिल सके। समझ गए ना? ये पार्टीशन हो गया। ये एक तो हो गया कि हम जबरदस्ती अपने लेवल्स को ड्रॉ कर रहे हैं, दूसरा हो गया कि हम सोच और समझ के साथ में हमने कोई एक एरिया डिफाइन किया। जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे ना तो ये एक सपोर्ट पॉइंट है, ये एक सपोर्ट पॉइंट है। अब प्राइस ने इस सपोर्ट को डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया, हाई लो लो और ये लो, ये है ना, यहाँ से सपोर्ट लेकर के अपसाइड की तरफ जा रहा है बार बार। फिर से देखिए इसने लो ब्रेक कर दिया। अभी ब्रेक करने के बाद में अगेन ये अपसाइड की तरफ क्यों गया, क्या रीजन हो सकता है, क्यों ये अपसाइड की तरफ गया, क्वेश्चन करो। ऐसा नहीं कि प्राइस नहीं रही, यहाँ से तो रेजिस्टेंस आपका सपोर्ट फेल हो गया, चलो बाई कर लेते हैं, बाई करो, यहाँ से सेल कर देते हैं, चलो सेल करो तो प्राइस नीचे गिर जाएगा, प्राइस अपसाइड की तरफ नहीं होने दो। जो भी चीज़ें हो रही ना मार्केट में, प्राइस जो चल रहा है चलने दो उसको, उसको समझने की कोशिश करो क्या है, क्या हो रहा है। हम अक्सर ये बात बोलते हैं कि trading is a form of art, ये भी आर्ट का एक फॉर्म है, टेक्निकल एनालिसिस से ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर दिमाग जितना आपका चलेगा ना, यहाँ पर अगर तेज़ दिमाग वाले कामयाब होते तो हो सकता है कि जितने जितने पढ़े लिखे बच्चे हैं या जितने पढ़े लिखे पर्सन हैं वो यहाँ पर आते हो, पूरी स्टॉक मार्केट उन्हीं की होती। मेरे ख्याल से हमारा ये पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू में भी हो सकता है कि हम गलत हों। मेरे पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू के अकॉर्डिंग ठीक है, ये नॉलेज मांगती है मार्केट, आपका एक्सपीरियंस मांगती है, लेकिन लास्ट में ये भी एक फॉर्म ऑफ आर्ट बनती है। यहाँ पर हम लोग कैलकुलेशंस के अकॉर्डिंग काम नहीं कर सकते कि one plus one is equal to two, तो जिसकी मैथ सबसे ज़्यादा अच्छी है वो आए और स्टॉक मार्केट को अपने हाथों में ले ले और वो चला दे। अगर ऐसा होता तो फिर बड़े-बड़े मैथमेटिशियन आपको मार्केट में मिलते। मैथ काम आती है लेकिन सिर्फ मैथ काम नहीं आती, कैलकुलेशंस काम आती हैं लेकिन सिर्फ कैलकुलेशंस काम नहीं आती, टेक्निकल्स काम आते हैं लेकिन सिर्फ टेक्निकल्स काम नहीं आते। सारी चीज़ों के एनालिसिस करने के बाद में एक फिर एक आप देखोगे कि प्रैक्टिस करने के बाद में कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना, वो आपको शब्द नहीं मिलेंगे आपको उसे समझाने के लिए। ये सिर्फ हम इस चीज़ को फील कर सकते हैं कि जब ये प्राइस चल रहा है ना तो इसमें क्या हो सकता है। मे बी प्राइस आपके इस वाले रेजिस्टेंस को अप साइड की तरफ ब्रेक करे और यहाँ पे जितने भी सेलर्स हैं इन सब के स्टॉप लॉस ले और यहाँ पर थोड़ी देर की कंसोलिडेट करे, और जैसे ही प्राइस इस लेवल पर बने हुए सपोर्ट्स को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करेगा, हो सकता है इसके अंदर एक बड़ा सा फॉल आए।
पॉसिबिलिटीज है ना। लेकिन क्योंकि प्राइस हमारा यहाँ पर चल रहा है और इसके अंदर ग्रीन कैंडल फॉर्म हो रही है, तो हमें ऐसा लगेगा कि प्राइस ने अपने प्रीवियस सपोर्ट को देखो ब्रेक किया था और ये सपोर्ट हो गया फेल और प्राइस यहाँ से हमारा अप साइड की तरफ चला जाएगा। ये भी हो सकता है। अभी हमने कहा ना one plus one is equal to two, लेकिन मार्केट में तो ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर तुम ये भी कह रहे हैं कि प्राइस सपोर्ट को ब्रेक करके हो सकता है, शॉर्ट भी मार दो यहीं से हो सकता है, ये बाई भी हो जाए। अब हमें ये समझना होगा। तो टेक्निकल्स तो हो गए, लेवल्स भी एक हमने अपने निकाल लिए, लेकिन अब आगे क्या, आगे रीडिंग्स कैसे करेंगे, डिसीजन अपनी मनी के साथ अगर हम लेंगे तो कैसे लेंगे, समझ पा रहे हैं ना। तो जब हम लोग रीडिंग करेंगे, रीडिंग के, रीडिंग करते समय बिल्कुल भी आप रनिंग प्राइस को फोकस में रखते हुए रीडिंग मत करो, कोशिश करो उसको छुपा लो, हटा दो। अब देखो कि अपने मेजर लेवल से यहाँ से निकाल लो। मेजर लेवल कौन से, जहाँ पर प्राइस आकर के बार बार रिएक्ट कर रहा है, बार बार रिजेक्शंस दिख रहे हैं, बार बार आपको एक्सेप्शंस दिख रहे हैं, प्राइस उस लेवल को एक्सेप्ट कर रहा है, सपोर्ट्स दिख रहे हैं, आपके लेवल्स दिख रहे हैं, सप्लाई डिमांड, जो भी लैंग्वेज आप लो, सारी रीडिंग करने के बाद में सिर्फ हम इसीलिए इतनी सारी रीडिंग्स करते हैं ताकि ये समझ में आए ट्रेड एग्जीक्यूट करने की सही जगह क्या है। सिंपल सी चीज़, क्लियर। अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे। ये हो गया। अभी जैसा हमने यहाँ पर बताया कि डेली टाइम फ्रेम पर हम इन फॉर्मेशंस को देखते हैं। डेली टाइम फ्रेम पर कुछ फॉर्मेशंस तो आप लोगों को ऑलरेडी मालूम होंगी, सबसे ज़्यादा जिसका यूज़ करते हैं डिक्रीजिंग और फॉलिंग। इनमें हम लोग दो दो कैंडल्स को लेते हैं, एक दो, ये दो कैंडल्स बनी, इसके बाद में एक, यहाँ पर तीन कैंडल्स बन गए, है ना। ये तो दो फॉर्मेशंस हो गए अपनी, सबसे नॉर्मल फॉर्मेशंस हैं। ज़्यादातर तो ट्रेड अपना इसी से होता है, हम जनरली जो करते हैं काम वो इसी फॉर्मेशन से कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर अगर कोई फॉर्मेशन हमारी फॉर्म हो जाती है तो फिर नेक्स्ट डे हमें चाहिए होता है अपोजिट डायरेक्शन का ट्रेड। यहाँ से प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ। अगर हमारी रेड कैंडल फॉर्म हो रही है तो फिर हम अगले दिन ग्रीन कैंडल को एक्सपेक्ट करते हैं। अगर रेड कैंडल्स फॉर्म हो रही है तो फिर अगले दिन हम लोग ग्रीन कैंडल को एक्सपेक्ट करेंगे। मतलब रेड कैंडल बनी तो ग्रीन और ग्रीन कैंडल बनी तो रेड कैंडल एक्सेप्ट करते हैं, तो एक्सपेक्ट करते हैं। फॉर्मेशन नंबर वन, देखिए सबसे पहली ये होती है अपनी ग्रीन कैंडल, ये होगी हमारी रेड कैंडल। यहाँ पर कलर ले लेते हैं, इसको बहुत ध्यान से समझना। ये होगी हमारी एक पॉजिटिव कैंडल, ये होगी हमारी एक, इसके बाद में बनेगी एक और नेगेटिव कैंडल जो कि सेकंड वाली कैंडल से ज्यादा होती है। वन टू थ्री, सबसे पहली बनेगी ब्लैक कैंडल, इसके बाद में आती है हमारी ग्रीन और ग्रीन। ये फॉर्मेशंस होंगी लो आइडेंटिफाई करने के लिए, और ये हो गया हमारा हाई आइडेंटिफाई करने के लिए। यहाँ पर एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना, अगर हम बोल रहे हैं लो आइडेंटिफाई करने के लिए तो इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि ये कैंडल आपको या ये वाली फॉर्मेशन लो आइडेंटिफिकेशन की फॉर्मेशन आपको लो पर ही मिलेगी। मे भी हो सकता है ये आपको रेजिस्टेंस पर भी मिल सकती है।
हाई आइडेंटिफाई करने की कैंडल ज़रूरी नहीं कि आपको ये रेजिस्टेंस पर ही मिले या आपको सपोर्ट पर भी मिल सकती है। लो आइडेंटिफिकेशन का मतलब हो गया कि हम लोग फर्स्ट वाली फॉर्मेशन की बात कर रहे हैं और हाई आइडेंटिफिकेशन का मतलब हो गया कि फिर हम लोग सेकंड वाली फॉर्मेशन की बात कर रहे हैं। इन फॉर्मेशंस के पीछे का साइकोलॉजी क्या है, हमने शुरू में ही बताया था, नोट्स बना लो इसके। अगर हम रिकॉर्डिंग्स देते हैं ना तो इसका ये मतलब नहीं कि फिर आप लोग ज़बरदस्ती रिकॉर्डिंग्स मांगो। हमने देखा है कि रिकॉर्डिंग्स का कोई मतलब नहीं होता। आप देखोगे एक बार, दो बार, तीन बार, लेकिन रिकॉर्डिंग्स जब पहुंच जाती पास पास में तो बहुत कैजुअल मामला हो जाता है, उससे देख लेंगे, चलो ठीक है देख लेंगे, ये होता है देख लेंगे, कोई स्किप करके देख रहा है, कोई कैसे देख रहा है। अब हम हम अगर बोले तो हमें तो स्किप कर नहीं दोगे आप कि पाँच पाँच मिनट के बाद देखते हैं क्या बोलता है, या दस मिनट के बाद देखते हैं क्या है। हम इसलिए बार बार बोलते हैं कि जब जब बहुत आराम आराम से हम सारी चीज़ें क्लियर करते हैं, एक एक टॉपिक को क्लियर कर रहे हैं, तो बहुत मैक्सिमम टाइम आपके पास होता है ना, आप उसका एक पूरा प्रॉपर एक एक फाइल बना लो, उसके प्रॉपर नोट्स बना लो, याद करने में आसानी होगी और वीडियो से ज़्यादा ये इम्पैक्टफुल होता है। वरना क्लास क्लास ख़त्म नहीं होती है, रिकॉर्डिंग दे दीजिए, हमें रिकॉर्डिंग दे दीजिए, हमें रिकॉर्डिंग दे दीजिए, हमें रिकॉर्डिंग दे दीजिए, हमें रिकॉर्डिंग दे दीजिए, जिसको देखो वही रिकॉर्डिंग। तो मतलब फ़ायदा क्या हुआ फिर तुम क्लास रिकॉर्ड करो और हम आपको भेज दें, हमारा भी समय बचेगा फिर तो। क्लास में अगर हो आप तो रिकॉर्डिंग्स हम प्रोवाइड नहीं करेंगे। बहुत इमरजेंसी रही कि हाँ एक दो लोगों का आया कि चलो ठीक है हमको दे दीजिए आप। किसी का होता है कि यार इंटरनेट इशू इंटरनेट इशू है, नेटवर्क्स नहीं है, तो आवाज़ कट कट के चलो वहाँ भी दे देंगे। लेकिन हम देख रहे हैं कि इस क्लास की भी चाहिए, अगली क्लास की भी चाहिए, उसके अगली क्लास की भी चाहिए, सारी क्लास की रिकॉर्डिंग्स चाहिए। कभी कदार हो गया कि हाँ नेटवर्क का इशू है, कभी कदार हो गया कि हाँ आपका कुछ पर्सनल इशू है, तो वो तो कभी कदार होगा ना। मान लो आप पांच क्लास अटेंड करो तो हो सकता है एक दो क्लास में आपको इशू आ जाए, तो हम समझते हैं। लेकिन जब देख रहे हैं कि ये इसकी भी चाहिए, इसकी भी चाहिए, इसकी भी, तो सारी क्लास की रिकॉर्डिंग चाहिए, तो फिर सॉरी सारी क्लासेस की रिकॉर्डिंग हम नहीं देंगे। इंपॉर्टेंट क्लास चैप्टर्स जितने हैं बिना आपके कहे उसकी रिकॉर्डिंग हम देंगे। तो ये अपनी फर्स्ट और ये हो गई सेकंड फॉर्मेशन। देखिए होता क्या है यहाँ पर, अगर ये फर्स्ट फॉर्मेशन आपकी बन रही है तो सिर्फ वॉल्यूम से तो नहीं, यहाँ पर प्राइस के भी अपने कुछ स्ट्रक्चर्स होंगे। वो स्ट्रक्चर्स किस तरह के होने चाहिए, जैसे कि फर्स्ट आपकी बन रही है ये ग्रीन कैंडल, ओके, एक ग्रीन कैंडल। अच्छा, जितना हो सके आप फर्स्ट ग्रीन कैंडल को थोड़ा सा हेल्दी कैंडल लेकर के चलना। अगर हेल्दी कैंडल होगी, कोई भी फॉर्मेट हो, एक तो कैंडल देखिए तो नॉर्मल कैंडल हो गई, एक कैंडल होती है कि पिन बार बन गई, हैमर वगैरह बन गया, बॉडी है ही नहीं और वीक ही वीक है पूरी कैंडल के अंदर, छोटी छोटी सी कैंडल फॉर्म हो रही, बिल्कुल स्टार टाइप स्टार बन रहा है इसके अंदर। तो इनमें से सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडल कौन सी? हमें सबसे ज़्यादा तो स्ट्रॉन्ग ये लगती है, बाद में तो फिर काम चला हुआ है, नहीं मिली तो हमने मार्क कर लिया। कुल मिलाकर के कैंडल, किसी भी फॉर्मेशन की कैंडल देखना तो कोशिश करना कि आपको स्ट्रॉन्ग और हेल्दी कैंडल दिखाई पड़े। तो फर्स्ट तो ग्रीन कैंडल हो गई, इसके बाद में रेड कैंडल की बारी आती है जो आपकी नेगेटिव कैंडल्स हैं। तो फर्स्ट कैंडल के बाद से प्राइस फिर आपका नीचे की तरफ गिरने लगा इस तरह से, इसके बाद में फिर से ये नीचे की तरफ गिरने लगा। अच्छा, इन दोनों ही कैंडल्स का फ़र्क आप देख रहे हो। अगर डेली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो आपको कुछ पॉसिबिलिटीज़ दिखाई पड़ेंगी, लाइक कि प्राइस आपका गैप अप हो जाए, डाउन साइड की तरफ गिर जाए, हो सकता है गैप डाउन हो, डाउन साइड की तरफ गिर जाए, हो सकता है बिल्कुल नॉर्मल, मतलब प्रीवियस डे के हाई के पास से प्राइस आपको ओपन हो जाए, या प्रीवियस डे के जो, जो आपका क्लोज प्राइस है उसके पास से प्राइस आपको ओपन हो तो नीचे की तरफ आ जाए, आना तो नीचे ही है। इसके बाद में ये जो कैंडल आपकी सेकंड वाली कैंडल फॉर्म हो रही है, इसकी भी कुछ अपने रूल्स होंगे, तो अभी हम लिखेंगे तो आपको समझ में आएगा। यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि प्राइस की साइकोलॉजी क्या बन रही है, क्यों हम लोग इस ये फॉर्मेशन इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है कि पूरी इसकी क्लास के बारे में हम लोग इसका डिस्कशन कर रहे हैं, बाकी सभी दुनिया भर की फॉर्मेशंस को छोड़ करके इसी फॉर्मेशन को क्यों पढ़ रहे हैं, फिर तो और फॉर्मेशंस भी पढ़ सकते हैं। देखिए ये एक ग्रीन कैंडल बनने के साथ साथ में हमको एक ऐसी कॉन्टिन्यूएशन में दो कैंडल्स बना करके दे रहा है जो कि प्रीवियस कैंडल को एक्सेप्ट कर रही है, ग्रीन वाली कैंडल को। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स होंगे, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे, वो अभी की क्लास में नहीं, हम ये आपको आने वाली क्लासेस में बताएंगे। इन पूरी कैंडल्स में से कोई, अ, नहीं अभी नहीं बताएंगे हम, इसको आने वाली क्लासेस में हम बताएंगे आपको। कुछ अपने इसके इंपॉर्टेंट एरियाज होंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे जो कि ट्रेड करने में काफ़ी हेल्प करेंगे। इसको याद रखना, जो आपकी डायरी है ना उसके ऊपर लिख लेना, तो आने वाली क्लासेस में ये हमको याद दिलाना, तो इसके ऊपर जो बची हुई चीज़ है वो हम बताएंगे। मार्क कर लेना प्राइस को आप यहाँ से। प्राइस अगर प्रीवियस ग्रीन कैंडल के लो के नीचे जा रहा है, अगर प्रीवियस ग्रीन कैंडल के लो के नीचे जा रहा है, या हम लोग क्या देख रहे हैं ना, लो आइडेंटिफिकेशन, अगर ग्रीन वाली कैंडल की रेंज के अंदर आ गया, डाउन साइड की तरफ मार्केट निकली और वापस से प्राइस आपका ग्रीन वाली कैंडल की रेंज के अंदर प्राइस चला गया इस तरह से, दिस इज कॉल्ड रिवर्सल। समझ में आया ना? यहां से आप रिवर्सल्स देखोगे कि प्राइस हमारा कॉन्टिन्यूसली अपसाइड की तरफ जा रहा है। एक कैंडल बनी, ठीक है, हो सकता है गलती से बन गई हो, लेकिन दूसरी कैंडल फॉर्म हो रही है और ये प्रीवियस ग्रीन कैंडल का लो ब्रेक कर दे रही है पूरी तरह से एक हेल्दी कैंडल में, और यहाँ पर वॉल्यूम्स के भी ब्रेकआउट हो रहे हैं। मतलब कि ये जो लोज हैं, इसका ये मतलब नहीं कि प्राइस आपका नीचे की तरफ गिर जाएगा, नहीं, प्राइस आपका बहुत स्पीड से नीचे की तरफ आ रहा है, लेकिन वापस से यहाँ पर अगर सेलर्स डोमिनेट हुए और सेलर्स कमज़ोर पड़े क्योंकि उन्होंने अपनी पूरी ताकत यहाँ पर लगाई, बट फिर से देखिए, क्योंकि लो पर बायर्स मिलेंगे, यहाँ पर अगर बायर्स ने अप साइड की तरफ प्राइस को ऊपर की तरफ खींचना चाहा या प्राइस को सक्सेसफुल हो गया अप साइड की तरफ ले जाने में, तो फिर प्राइस आपका रिवर्स हो जाएगा। हमें ये वाली फॉर्मेशन हर बार नहीं होगा ऐसा। अब आप कहो कि कहीं पर भी अगर ये वॉल्यूम या इस तरह का प्राइस हमें दिख रहा है तो वो हर बार काम कर जाए या हर बार वो आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस ला करके दे दे, तो ज़रूरी तो नहीं है। एक पॉसिबिलिटीज हम लोग लगाते हैं कि ये वाली फॉर्मेशन अक्सर अक्सर आप देखोगे कि आपको लो दे देती है, लो दे देंगी बना के। अब हमें मालूम है, तभी तो सारा गेम चलता है ना वो फियर और ग्रीड का। क्या करें, फॉर्मेशन तो समझ में आ गई, ये सपोर्ट पर भी बन रही है, अब यहाँ से हम ट्रेड्स कैसे लें, क्या कर सकते हैं, ये है ना ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन। और इसके बाद में हमने लिखा है नेकेड आइज रीडिंग, क्योंकि फॉर्मेशन के थ्रू हम लोग ये नहीं कह सकते कि लो आइडेंटिफिकेशन की फॉर्मेशन से हम लोग बाइंग ही करेंगे या हाई आइडेंटिफिकेशन की फॉर्मेशन से हम लोग शॉर्ट सेलिंग ही करेंगे। यहाँ पर ट्रेंड आइडेंटिफाई हमें नेकेड आई से करना पड़ेगा, मतलब प्राइस के हाइज लोज मार्क करने के बाद में कैसे रीडिंग करेंगे इसके ऊपर डिपेंड करता है। क्लियर ना, एक एक चीज क्लियर करते चलना। हम लोगों ने अभी तक क्या देखा, वॉल्यूम की दो फॉर्मेशंस देखी, उनके मार्क किए जाने वाले पॉइंट्स, जैसे ग्रीन वाली कैंडल का हाई हमने देख लिया या ये लो देख लिया, और अभी हमने बताया कि एक पॉइंट है जो कि आने वाली क्लासेस में इन फ्यूचर जो क्लास होगी आपकी उसमें हम बताएंगे, उसको नोट कर लेना, वो हम बताएंगे आपको। ये एक प्रॉपर चीज़ हो गई, दो फॉर्मेशंस बनी। अभी एक तो ये वाली फॉर्मेशन हो गई और दूसरी आप एक वाइस वर्सा ड्रॉ कर दोगे तो हाई आइडेंटिफिकेशन की आपकी दूसरी फॉर्मेशन हो जाएगी, इसको भी ड्रॉ कर देते हैं। चलिए, फर्स्ट कैंडल हमारी बनती है रेड कैंडल, ओके, प्राइस मतलब कि डाउन साइड की तरफ ही गिरा, गिरने के बाद में एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई, ओके, हो सकता है गलती से बन गई हो, इसने एक गैप डाउन दिखाया, प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया, क्योंकि वॉल्यूम्स तो कम ही है। अब हम अगले दिन देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स तो और ज़्यादा आ गई हैं और प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया, ऐसे इसने एक रेजिस्टेंस दे दिया, एक रेजिस्टेंस मिल गया। हो सकता है कि प्राइस आपका यहीं से बेंड हो जाए डाउन साइड की तरफ, या फिर अगर इसको अप साइड की तरफ निकलना तो फिर ये ऊपर की साइड में निकल, ऐसे करता हुआ यहाँ पर आपकी नेकेड आइज रीडिंग है। अब एक स्टेप और आगे की तरफ बढ़ते हैं, इस वाली जो वॉल्यूम में है वो ध्यान रखना आप, क्या चीज़ should be red, normal volume रहेंगी, सिर्फ कलर देखना कि फर्स्ट वाली कैंडल का जो कलर है वो रेड रहे। अब गेम आता है सेकंड कैंडल से, फर्स्ट कैंडल का सिर्फ कलर देखना रेड है, ओके, सेकंड कैंडल से देखना, second candle volume should be green and less than first green candle, first sorry first red, clear ना, कुछ मिस्टेक हो रही है यहाँ पर, नंबर लिख देते हैं वन और ये अपना सेकंड हो गया। चलिए ये सेकंड, ओके।
अब आता है third point, third candle volume should be green and higher than second. Clear ना? ये लिखना क्यों जरूरी है? देखिए, हो सकता है जो आपकी फर्स्ट वाली कैंडल वो तो नॉर्मल है, चलिए वो रेड कैंडल हो गई। सेकंड वाली कैंडल का जो कलर है वो प्रीवियस कैंडल के जस्ट अपोजिट होना चाहिए, मतलब कि ग्रीन कैंडल की वॉल्यूम होनी चाहिए। और second candle volume should be green and less than first volume, first वाली कैंडल से कम होनी चाहिए। इसके बाद में जो थर्ड कैंडल फॉर्म हो रही है, third candle volume should be green, green है और higher than second candle, second candle से ज्यादा होनी चाहिए। सेकंड कैंडल से वो ज्यादा, भले ही वो फर्स्ट कैंडल को क्रॉस कर दे, ऊपर की तरफ चले जाए, चाहे जहां चले जाए, बस सेकंड वाली कैंडल से ज्यादा होना चाहिए। क्लियर ना? ये पूरी फॉर्मेशन है, ये पूरे रूल्स हैं और यही रही अपनी पूरी एक तरह से की साइकोलॉजी है, लो और हाई। आई होप कि सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी दोनों ही फॉर्मेशंस में। अब हम लोग चार्ट पर चलेंगे। चलिए एक काम कीजिए ना, सब लोग वापस से रिजॉइन कीजिए, सेम लिंक से रिजॉइन कीजिए।